हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में Jcert class-5 का इंग्लिश में THE BAMBOO PRINCESS का क्वेश्चन आंसर को करेंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, THE BAMBOO PRINCESS का जो स्टोरी है ना, बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है। ठीक है, अगर आपने इस स्टोरी को अभी तक रीड नहीं किए हैं, नहीं पढ़े हैं, तो ज़रूर पढ़िएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। तो देखिए, ये स्टोरी जो है ना, एक ओल्ड मैन, बम्बो ट्री और एक प्रिंसेस से रिलेटेड स्टोरी है, कहानी है, जो कि बहुत ही मज़ेदार है। तो आज हम लोग इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर को करने वाले हैं। और अगर आपको इस स्टोरी का हिंदी मीनिंग समझना है एक एक लाइन करके, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मैं अलग से स्टोरी को वन बाय वन लाइन पढ़ के इसका हिंदी मीनिंग समझा दूंगा और स्टोरी भी आपको अच्छे से समझा दूंगा। ठीक है, और ये Unit-4 है। ठीक है, तो चलिए इसका क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ना क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, कह रहा है रीड एंड फाइंड, पढ़े और ढूंढे। देखिए कह रहा है आंसर दिस क्वेश्चंस, इन प्रश्नों के उत्तर दें या फिर बोल सकते हैं जवाब दें। तो चलिए इसका क्वेश्चन का आंसर देते हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन कह रहा है what did the old man find in the bamboo stalk. कह रहा है बूढ़े आदमी को बांस के डंठल में क्या मिला। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको यहाँ से लिखना है। The old man found a teeny baby girl in the bamboo stalk who was as beautiful as a fairy. A soft light seemed to follow her. बूढ़े आदमी को एक बांस के डंठल में एक नन्ही बच्ची मिली जो परी जैसी सुंदर थी। एक कोमल प्रकाश उसका पीछा करता हुआ प्रतीत हो रहा था, चमक रही थी ना। अब चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। Why was the girl called bamboo princess. बालिका को बांस की राजकुमारी क्यों कहा जाता था। तो आपको आंसर यहाँ से लिखना है। The girl was called bamboo princess because she was found among the bamboo and she was very beautiful. बालिका को, बालिका बोलिए या फिर लड़की बोलिए, तो लड़की को बांस की राजकुमारी कहा जाता था क्योंकि वो बांस से निकला था, है ना, बांस के बीच पाई गई और वह सुंदर थी, बहुत सुंदर। ठीक है, चलिए अब आगे देखिए अगला क्वेश्चन 3 नंबर में कह रहा है how many princess wanted to marry her. Question कर रहा है कितने राजकुमार उससे शादी करना चाहते थे। तो आपको आंसर लिखना है 5 princess wanted to marry her. 5 राजकुमार उससे विवाह या फिर शादी करना चाहते थे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आप इसको नोट करते चलिए। आगे देखिए 4 नंबर क्वेश्चन में कर रहा है what task did she give to the third prince. उसने तीसरे राजकुमार को क्या काम दिया। तो आपको आंसर करना है यहाँ से the third prince was asked by her what he might do to show his love. The prince said that he might bring her a robe made from the skins of the fire rats. मतलब तीसरे राजकुमार को उस लड़की द्वारा पूछा गया कि वह अपने प्यार का इजहार करने के लिए क्या कर सकता है। राजकुमार ने कहा कि वह उसके लिए अग्नि चूहों की खाल से बना एक वस्त्र ला सकता है। फायर रैट मतलब अग्नि चूहा, और इस चूहा का स्किन से बना कोई भी वस्त्र रहे या फिर कोई कपड़ा रहे, आग उस वस्त्र को, उस कपड़े को नहीं जला पाता है। तो आप इसको देख लीजिए अच्छे से, नोट कर लीजिए, फिर हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब चलिए आगे देखिए, 5 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है where did the bamboo princess go back. इसमें कह रहा है बांस की राजकुमारी कहाँ वापस चली गई। तो आपको आंसर यहाँ पर करना है the bamboo princess went back to her home at the moon. बांस की राजकुमारी चांद पर अपने घर वापस चली गई। ठीक है, तो इस तरीके से आपको आंसर करना है। तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए और नोट कर लीजिए, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपको सारा क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में जरूर आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी जरूर ऑन कर लीजिएगा। और आपके जितने भी सारे दोस्त हैं सभी को इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अब अगला वीडियो में इससे आगे वाला क्वेश्चन का आंसर को लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.